असलाम लेकुम वियोवर्स तो आज मैं डिसकस करने जा रहे हूं PNF की टेखनीक्स PNF की बेसिकली तीन टेखनीक्स हैं Holder Legs and Contractor Legs Agonist Contraction Holder Legs with Agonist Contraction तो PNF की जो पहली टेखनीक है Holder Legs and Contractor Legs इसको मैंने अपने प्रिवियस लेक्चर के अंदर डिसकस किया था आज मैं बागी दो टेखनीक्स को डिसकस करोंगी जो Agonist Contraction है और Holder Legs with Agonist Contraction तो सबसे पहले हम डिसकस कर लेते हैं Agonist Contraction को Agonist Contraction नाम से ही जाहिर है कि इसकी अंदर हम Agonist Muscle Agonist Muscle को हमने क्या करना है Isotonically Contract करना है Agonist Contraction के अंदर Agonist Muscle कौन सा होता है वो मसल होता है जो Prime Mover होता है जिसने Movement को Initiate कराना होता है उसको हम Agonist Muscle कहते हैं लेकिन हम Contractor Legs और Holder Legs के अंदर क्या कर रहे थे हम Intagonist Muscle को Isometrically Contract कर आ रहे थे तो बेसिक डिफ्रेंस यह है कि इसके अंदर हम Isotonically Contract करते हैं इसके आपको यह लगेगी थोड़ी सी ना Resemblance इसकी Contractor Legs टेक्नीक के साथ लेकिन आपने याद रखना है कि Contractor Legs के अंदर मैंने आपको बताया था कि जो Intagonist Muscle होता है उसको हम Isometrically Contract करते हैं लेकिन Agonist Contraction के अंदर हमने जो Agonist Muscle है उसको Isotonically Contract कराना होता है अब Isotonically Contract का क्या मतलब होता है यानि कि Patience जो होगा वो मूव करेगा अपनी कोई भी मूवमेंट को ठीक है बाडी के पार्ट को मूव करेगा तो उसकी मूवमेंट के साथ हमने उसकी जो मूवमेंट उसको क्या करना है इदर हमने उसको Hold करके नहीं रखना बलके पेशेंट अपने उस Agonist Muscle को क्या करेगा Isotonically Contract कराएगा और उसके साथ हमने उसको Resist करना है Shortening Position के अंदर मसल की तो अब भी आपको आगे मैं एक्जेंपल से समझाती हूँ आपको ज्यादा क्लीर हो जाएगा तो Agonist Contraction के इंदर हमने Isotonically Contract करानी है Agonist Muscle की ठीक है और उस इस Position के साथ-साथ हमने उसको क्या करना है Resist करना है उसके मसल को ठीक है मैंने PNF Technique स्टार्टने से पहले जो प्रीवियस लेक्चर था उसके अंदर आपको एक रूल बताया था जिसको आपने हमेशा आपनी फिंगर टीप पर रखना है वो रूल किया था कि हमेशा जो रींज लिमिटिंग मसल होगा वो कौन सा होगा है अगर एक पेश्यंट आया है जिसके आपने क्या है तिक यह को एक्जैंपल से सम ज़गा गरहिए t multiplic आया और है और यह बारैसेप मसर माम जो आप टीक है यह लिए और ये triceps है, एजएमपल एक पेशेट आया, आपके पास जिसके क्या है triceps muscle tighten हुए हुए है, triceps muscle उसके tighten हुए हुए है, तो range limiting muscle कौन सा हुवा, triceps muscle हुआ, triceps हुआ, ने कह Weần Har is R justification, क्या करेंगे antagonist muscle triceps muscle है तो अब agonist muscle इसके अंदर कौन सा होगा वो होंगे हमारे पास biceps muscle अब हमने क्या करानी है हमने ये technique apply करनी है agonist contraction की तो अब हम क्या करेंगे biceps muscle उसकी क्या limited होगी यहाँ पे अब उसके tightन होए है triceps muscle तो ये triceps muscle कौन सी movement को resist करेंगे इसकी extension को ठीक है उसकी extension limited होगी क्योंके limited क्यों है क्योंके उसके triceps muscle tighten होए है और वो extension को limit करें extension की range पूड़ी नहीं आपाड तो अब हम क्या करेंगे patient को कहेंगे के वो ना flexion करेंगे जब patient जो है ना flexion करेंगे इस तरफ हम कहेंगे उसको upward move करें अपनी elbow को patient move करेंगे साथ साथ हम उसकी movement को क्या करेंगे करेंगे तो हम उसको downward resist हमारी जो hand की force होगी वो downward होगी और patient upward elbow को move करेंगे और हमने साथ साथ move करता जाएगा करता जाएगा साथ साथ हमने उसकी movement को क्या करना है रिजिस्ट करना है यहां पे हम hold नहीं करेंगे for example ठीक है यह elbow है patient का पेशन को हम कहेंगे वो flexion में मूव करेंगे यानि के upward move करेंगे पेशन जो अपवड मूव करेंगे तो साथ में हमने movement करेंगे साथ साथ हम उसकी movement को क्या करेंगे रिजिस्ट करेंगे ठीक है तो यह होती है agonistic contraction इसके अंदर हम जो agonist muscle है इसके अंदर जो basic mechanism हो रहता है वो यह हो रहता है हम आईसो टोनीकली contract करा रहे है agonist muscle को जब यह agonist muscle contraction हो रही है तो इसकी वज़ा से reciprocal inhibition हो रही है triceps muscle की reciprocally inhibit हो रही है reciprocal inhibition की वज़ासे यह क्या हो रही है tighten muscle अगर एक पेशेंट आया है पहले तो उसके ट्राइसेप्स मुसल थे ना उसके अंदर मैंने आपको एकशेंपल देती है अगर एक पेशेंट आया है आगर एक पेशेंट आया है जिसके बायसेप्स मुसल टाइटन ह你在 the muscle का आपके अधिक्री मिश्वेशेंटर कर और आपको ट्राइसेप्स मुसल ओं है अज यह डाइसेप्स मुसल dah cooling ऐसेप्समyin उसके टाइटन है है तो टाइटन मसल इसका मतलब क्या ओबागा को यह रेंज़ लिमिटिन मसल पीज़ के सब्सक्राइब कि क्या लिमिटेड है बाइसेप्स मसल शॉर्टन आए तो शॉर्टन की वज़ास है उनकी क्या है उनकी फलेक्शन लिमिटेड होगी गाद कि एक पूरी तरह नहीं आएगी अब हमारा क्या टार्गट है हमने ट्राइसेप्स मसल इनकी क्या निंग और नियकर है अब हम resistant कि उन अब हम क्या करेंगे। पेषेंट को कहेंगे कि वह एक्सेंजन में मूव करें। जब पेषेंट एक्सेंजन में मूव करेंगे. तो यह जातीा है। एगुनिस्टिक कंट्रेक्शन ट्राइसेप्स की क्योंकि इसके अंदर एगुनिस्ट मुसल ट्राइसेप्स है और फिर उसकी वज़ा से जब यह एक्स्टेंशन हो जाती है तो तब हम ठीक है फिर उसके बाद रिलाक्सेशन भी करवानी है पेशन्ट को हम कहेंगे जब हम इस इस आहिए इस प्राइससेप्स मसल हो रहा है यह इस तरह हमारा चिव होगा तरह हमने करना केक्शन कुछा करना है उसको कौन से बना जो फ्लेक्शन को हमेशा इसके अंदर हमेशा आपनों यह ने मेशच कारा वह रहें कहने हमー और वो reciprocal inhibition की वज़ा से वो क्या हो जाएगा वो लेंथन होगा तो यह basic mechanism होता है agonistic contraction का फिर नेक्स technique आ जाती है वो इन दोनों को combine है इसके अंदर दोनों ही आ जाती है techniques जो पहली दो मैंने आपको बताई है na hold relax and then मैंने आपको बताई है agonistic contraction यह दोनों टेक्नीक को जब हम combine कर लेते हैं तो थर्ड टेक्नीक बन जाती है जो आ जाती है hold relax with agonist contraction इसके अंदर hold relax का वही फिनोमना आ जाता है सबसे पहले इसके अंदर यह दोनों टेक्नीक कमबाइन कर लिया सबसे पहले हमने isometrically contract कराना है range limiting muscle इसके अंदर मैं सबसे पहले कहूंगी patient को कि isometrically करवानी है triceps को contract कराना मैं कहूंगी patient को कि go na extension में move करें मैं इसकी extension को resist करूंगी isometrically contraction किसकी ओरी है triceps muscle की hold relax का मैं इसके अंदर सबसे पहले hold relax का mechanism आएगा isometrically contraction को रही है antagonist muscle की जो कौन से है triceps muscle isometrically मैं इसको क्या कर रही हूं तो रिजिस्ट कर रही हूं फिर उसके बाद मैं hold करूंगी इसको 5 seconds के लिए one two three four five and then इसको मैं relax करूंगी और फिर उसको मैं new range के अंदर move करवा हूंगी ठीक है तो मैं इस patient को गूंगी वह साथ इक flexion में move मूव करेगा तो इसको the flexion को मैं resist करूंगी प्रिजिस्ट करूंगी time isotronically क्या कराईगा contraction करेगा वह flexion में move करेगा मैं इसको shift movement करूंगी मेरी force यह जोगी एकवर्ड होगी वह on move करेगा साथ में और मैं उसकी movement को रिजिस्ट करूंगी तो यह हो जाती है सबसे पहले hold relax with agonistic contraction इन दोनों को at a time ही हम करेंगे hold relax और agonistic contraction तो यह third technique हो जाती है अगर आप में चैनल पे नहीं आई हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अलाहाफ़स झाल